मूवी के स्टार्ट में हम देखते हैं कि टेक्नोलॉजी काफी आगे निकल चुकी है। इवन इंसान खुद को अपग्रेड कर सकता है। लाइक अगर उसकी आईज खराब हो गई हो तो वो आर्टिफिशियल आईज लगवा सकता है। और इसके अलावा अगर बॉडी का कोई भी पार्ट डैमेज हो गया हो तो उसे रिप्लेस करके अपग्रेड किया जा सकता है। लेकिन इस वजह से दुनिया दो हिस्सों में डिवाइड हो गई है। एक है अमीर लोग जो अपनी टेक्नोलॉजी और एक्सपेरिमेंट्स को आगे बढ़ा सकते हैं। दूसरी तरफ गरीब लोग हैं जिनके लिए ये सब कुछ करना मुश्किल है। और ये चीज सबसे ज्यादा जापान में पाई जाती है, जहाँ पर सिटी का एक हिस्सा काफी खूबसूरत और काफी अपग्रेड है। बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं वहाँ पर, जहाँ पर बड़े बड़े एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं, जबकि सिटी के दूसरे हिस्से में गरीब लोग हैं। इस टाइम में कोई भी पर्सन ऐसा नहीं था जिसने खुद को अपग्रेड ना किया हो, खुद को चेंज ना किया हो। उन्होंने अपनी बॉडी के पार्ट्स को चेंज कर लिया है रोबोटिक पार्ट्स के साथ। वहीं पर रोबोट्स की एक लैब थी जिसका कोई सीक्रेट एक्सपेरिमेंट चल रहा था। उनका एक्सपेरिमेंट ये था कि वो इंसान का ब्रेन निकाल कर आर्टिफिशियल बॉडी या फिर रोबोटिक बॉडी में डालते थे और फिर बाद में इस रोबोटिक बॉडी में इमोशंस और फीलिंग्स जैसी चीजें भी आ गईं और ये बॉडी भी काफी स्ट्रॉन्ग थी। और फिर इस बॉडी की सारी पावर्स को मिलाकर एक एआई या फिर रोबोट बनाया। सबसे पहले ये एक्सपेरिमेंट एक लड़की पर किया गया। ये लड़की अपने पेरेंट्स के साथ थी और तभी एक रोबोटिक अटैक में इस लड़की के पेरेंट्स मारे गए और ये लड़की भी उस अटैक में मरते मरते बची, यानी वो काफी इंजर्ड हो गई थी। लेकिन लैब के लोग उसकी हेल्प करते हैं, उसकी जान बचाने के लिए उसका ब्रेन ले लिया जाता है और उस ब्रेन को एक आर्टिफिशियल बॉडी में डाल दिया जाता है। अब लैब का ये एक्सपेरिमेंट काफी यूनिक और हाईटेक होने की वजह से काफी एक्सपेंसिव भी था। ये ऑपरेशन होने के बाद एक सक्सेसफुल एआई यानी एक रोबोटिक बॉडी बन गई। ये बिल्कुल इंसान की बॉडी लग रही थी, रोबोटिक बॉडी कहीं से भी नहीं लग रही थी। और ये सब कुछ एक लेडी डॉक्टर ने किया होता है। ये करने के बाद वो इस बारे में उस लैब की सीईओ को इन्फॉर्म करती है, जिस पर सीईओ ऑर्डर करता है कि जैसे ही ये प्रोजेक्ट पूरी तरह रेडी हो जाए इसे आर्मी यूनिट की एंटी टेररिस्ट टीम में शामिल कर दिया जाए, क्योंकि उसमें बहुत सारी पावर्स हैं, वो इनविजिबल हो सकती है और वो बिल्कुल एक वेपन की तरह ही है। लेकिन फौरन उसे आर्मी में शामिल कर लेना, ये सुनकर वो लेडी डॉक्टर शॉक्ड रह जाती है। इसके बाद एक साल का टाइम गुजर जाता है और वो लड़की जिसे रोबोटिक बॉडी दी गई थी वो आर्मी यूनिट में ट्रेनिंग लेने के बाद Major बन जाती है और वो आर्मी यूनिट के सारे ऑपरेशंस लाइक robotic attack को रोकना और कोई भी इलीगल काम को रोकने के लिए उनके साथ मिलकर काम करती है। उस आर्मी यूनिट का एक लीडर भी था। फिर वो लड़की यानी जो Major थी वो पूरी सिटी को स्कैन कर रही होती है, ये चेक करने के लिए कि कहीं कोई इलीगल एक्टिविटी परफॉर्म तो नहीं की जा रही। और तभी उसे कुछ इलीगल एक्टिविटी दिखाई देती है जिसमें किसी सिस्टम को हैक किया जा रहा है। तब उसे पता चलता है कि सामने वाले होटल में लैब के कुछ लोग और किसी दूसरी कंट्री के लोग मीटिंग कर रहे हैं, लेकिन फिर इन लोगों पर कोई अटैक कर देता है और अंदर भी दूसरी कंट्री के रोबोट्स उन पर अटैक कर देते हैं, जिसमें लैब के सारे लोगों को मार दिया जाता है सिवाय एक सीनियर डॉक्टर के। फिर एक रोबोट जो कि एक फीमेल थी वो उस सीनियर डॉक्टर को हैक कर लेती है और उनकी मेमोरी का सारा डाटा वो अपने अंदर कॉपी कर लेती है। लेकिन फिर वो लड़की यानी Major लैब के लोगों को बचाने के लिए जाती है और वो दूसरी कंट्री के सारे लोगों को एक एक करके मार डालती है। और जो फीमेल रोबोट होती है वो मरते मरते Major को कहती है कि ये लैब वाले तुम्हें डिस्ट्रॉय कर देंगे। और इसके बाद Major उसे मार डालती है और फिर आर्मी यूनिट के बाकी लोग भी वहाँ पर आ जाते हैं और आर्मी हेड से इस अटैक के बारे में डिस्कस करते हैं। तब उन्हें पता चलता है कि यहाँ पर तीन अटैक्स पहले भी हो चुके हैं और जिसने अटैक किए हैं, यानी जो अटैकर है, उसका नाम कूज है। फिर हम देखते हैं कि Major को अक्सर अपने पास्ट के विजन्स आते हैं, जिसमें हमेशा वो एक रूम को जलता हुआ देखती है, लेकिन इसके बावजूद भी उसे कुछ भी याद नहीं आता कि उसके पेरेंट्स कैसे मरे थे, वो कैसे डिस्ट्रॉय हुई थी। इसके बाद Major और दूसरे Major बैटो को एक काम दिया जाता है कि जो इन्वेस्टिगेटर दूसरी कंट्री के रोबोट पर इन्वेस्टिगेशन कर रही है, उसकी रिपोर्ट लेकर आनी है। लेकिन जब ये लोग रिपोर्ट लेने के लिए लैब में जाते हैं तो Major उससे पहले उस फीमेल डॉक्टर से मिलती है जिसने उसे बनाया था। Major उसे बताती है कि मैं इंजर्ड हूँ और मुझे बार बार मेरी पास्ट की चीजें नजर आ रही हैं। ये सुनकर पहले तो वो फीमेल डॉक्टर परेशान हो जाती है, लेकिन फिर वो इस बात को इग्नोर करते हुए कहती है कि ये सिर्फ एक एरर है, इसीलिए तुम्हें ये सब कुछ नजर आ रहा है और ये कुछ भी नहीं है एरर के अलावा। और फिर ये दोनों इन्वेस्टिगेटर के पास जाती हैं। वो इन्वेस्टिगेटर कहती है कि ये पता करवाना कि ये robotic बॉडी किसकी है, कहाँ से आई है, ये पता करवाने में काफी टाइम लग जाएगा, यानी मेरी इन्वेस्टिगेशन अभी कंप्लीट नहीं है। इसीलिए Major उस robotic बॉडी को अपनी बॉडी से कनेक्ट करती है और उस रोबोट की मेमोरी देखने लगती है, जिसमें वो देखती है कि कुछ गोस्ट और एंटिटीज उसे पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। इसी वजह से उसकी हालत खराब होने लगती है और ये देखकर Major बैटो उसका कनेक्शन निकाल देता है। Major बताती है कि मुझे उस अटैकर यानी जो सबको मार रहा है कोज, उसकी लोकेशन पता चल गई है। इसीलिए Major और बैटो उसे ढूंढने के लिए एक लैब में जाते हैं, लेकिन वहाँ गैंग के कुछ लोग Major से मिसबिहेव करते हैं। ये देखकर बैटो उस गैंग से फाइट करता है। बदले में वो लोग उन दोनों पर गोलियां चलाने लगते हैं। ये असल में कूज का ट्रैप था ताकि ये लोग उस तक ना पहुंच पाए। इस फाइट की वजह से Major की बॉडी काफी हद तक डिस्ट्रॉय हो जाती है और बैटो भी अपनी आईज खो बैठता है। अब क्योंकि Major की इतनी एक्सपेंसिव बॉडी काफी हद तक डिस्ट्रॉय हो गई थी, इसीलिए लैब का सीईओ आर्मी लीडर को वार्न करता है कि अगर तुमने Major को ना रोका तो हम आपकी आर्मी यूनिट को बंद कर देंगे। लेकिन आर्मी के लीडर पर इस धमकी का कोई असर नहीं होता। फिर वो इन्वेस्टिगेटर उसी robotic बॉडी पर इन्वेस्टिगेशन कर रही होती है। उसकी मेमोरी को देखते हुए उसे पता चलता है कि ये hacker लैब के खुफिया एक्सपेरिमेंट्स के बारे में जानता था और ये देखकर वो शॉक्ड रह जाती है कि आखिर वो hacker खुफिया एक्सपेरिमेंट्स के बारे में कैसे जान सकता है। लेकिन तभी वहाँ पर कूज आ जाता है और वो इन्वेस्टिगेटर को वार्न करता है। कूज को वहाँ पर देखकर वो इन्वेस्टिगेटर उस मेमोरी को छुपा लेती है और फिर कूज उस इन्वेस्टिगेटर को मार देता है। इसके बाद उस लोकेशन पर आर्मी यूनिट के लोग पहुंच जाते हैं, जहां पर Major के हाथ उस रोबोट की मेमोरी फाइल लग जाती है। इसीलिए वो इस फाइल को एक्सेस करते हैं। इस फाइल में उस लैब के लोगों की सारी डिटेल्स लिखी हुई थी और नेक्स्ट टारगेट वो फीमेल डॉक्टर थी जिसने Major को बनाया था। इसीलिए ये लोग उसे कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो कूज होता है वो दो लोगों को कनेक्ट करके रोबोट को हैक करता है और उन्हें अपने कंट्रोल में करके फीमेल डॉक्टर को मारने के लिए भेजता है। और फिर वो दोनों लोग फीमेल डॉक्टर की गाड़ी को क्रैश कर देते हैं, लेकिन बिल्कुल ठीक वक्त पर Major और बैटो वहाँ पर पहुँच जाते हैं और वहाँ पर आकर वो उस फीमेल डॉक्टर की जान बचा लेते हैं और उन दोनों लोगों को पकड़ लिया जाता है। लेकिन एक आदमी मर चुका था और दूसरे को ये लोग इन्वेस्टिगेशन के लिए अपने ऑफिस में लेकर आते हैं और इस आदमी की इन्वेस्टिगेशन के दौरान कूज इस आदमी को फिर से कनेक्ट करके हैक कर लेता है और इसके थ्रू वो बातें करने लगता है। फिर ये लोग ट्रैक करते हैं कि ये सिग्नल्स किस लोकेशन से आ रहे हैं और ऐसा करने से उन्हें कूज की लोकेशन मिल जाती है और वो आदमी जिसे कूज ने यूज किया था हैक करने के लिए वो सुसाइड कर लेता है। फिर ये लोग कूज की सीक्रेट लोकेशन पर आ जाते हैं। वहाँ पर ये लोग हैरान कर देने वाली चीज देखते हैं कि बहुत सारे ह्यूमन रोबोट्स को एक नेटवर्क से कनेक्ट किया गया है जिससे एक पूरा सिग्नल नेटवर्क बना हुआ था। लेकिन तभी वहाँ पर कूज आकर Major को पकड़ लेता है और उसे बांध देता है और यहाँ पर वो Major के सामने आकर खुद को रिवील करता है और उसे सब कुछ बताने लगता है कि एक एक्सीडेंट में वो इंजर्ड हो गया था और इन लैब वालों ने बजाय उसकी जान बचाने के उस पर उल्टे सीधे एक्सपेरिमेंट्स किए और इसी वजह से वो इस लैब और इसके लोगों के खिलाफ है और लैब के जो बड़े बड़े लोग थे वो इस एक्सपेरिमेंट के रिस्पॉन्सिबल थे। लेकिन उनके सारे एक्सपेरिमेंट्स पहली बार में ही सक्सेसफुल नहीं होते थे। लेकिन Major को तो ये बताया गया था कि ये उनका पहला सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट है, लेकिन ये बात झूठ थी क्योंकि उससे पहले बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए गए थे जो कि सारे के सारे फेल हो गए थे। कूज कहता है कि उन एक्सपेरिमेंट्स में एक एक्सपेरिमेंट मैं भी हूँ। उसका एक्सीडेंट होने के बाद बगैर उसकी इजाजत के उसका ब्रेन निकाल कर एक robotic बॉडी में डाल दिया, लेकिन बॉडी और ब्रेन एक दूसरे से कनेक्ट नहीं हो पाए और ऐसे ही करते करते लैब के लोगों ने सौ एक्सपेरिमेंट्स कर दिए। अलग अलग लोगों के ब्रेन्स लाया करते थे और बॉडी में डाला करते थे ये चेक करने के लिए कि कौन सा ब्रेन बॉडी के साथ कनेक्ट होता है। और फिर जब एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हो जाता था तो बाकी सारे ब्रेन्स को वेस्ट कर दिया जाता था, ना ही उन्हें डिस्ट्रॉय किया जाता था और ना ही उन्हें किसी बॉडी में डाला जाता था। उन्होंने बहुत सारे लोगों की जिंदगियों को डिस्ट्रॉय कर दिया और इसी वजह से कूज उस लैब के लोगों से बदला लेना चाहता था। वो लैब के सारे लोगों को मारकर दुनिया पर राज करना चाहता था, इसीलिए उसने ये नेटवर्क बनाया। और Major अपने विजन्स में हमेशा जो जलता हुआ रूम देखती थी, सेम वैसे ही रूम का टैटू वो कूज के चेस्ट पर देखती है। अभी ये सब कुछ कूज Major को बता ही रहा होता है कि तभी वहाँ पर बैटो आ जाता है जो कूज पर अटैक कर देता है, इसीलिए कूज वहाँ से भाग जाता है। लैब की रियलिटी जानने के बाद Major को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि शायद उसका भी कोई एक्सीडेंट ना हुआ हो और इन लोगों ने उस पर भी इलीगल एक्सपेरिमेंट्स किए हों, इसीलिए वो उस लेडी डॉक्टर से मिलने जाती है और गुस्से में उससे पूछती है कि क्या तुम लोगों पर इलीगल एक्सपेरिमेंट्स करते हो। तब यहाँ पर वो लेडी डॉक्टर Major को सारी रियलिटी बता देती है कि मुझे लैब के सीईओ के ऑर्डर्स मिलते थे, तभी मैं लोगों पर इलीगल एक्सपेरिमेंट्स करती थी। और इवन Major के दिमाग में आर्टिफिशियल मेमोरी डाली गई थी उसके पेरेंट्स की और एक्सीडेंट की, जो कि सारी बात झूठ थी। और ये आर्टिफिशियल मेमोरी सीईओ के कहने पर ही डाली गई थी ताकि Major टेररिस्ट के खिलाफ लड़ सके। ये सब सुनने के बाद Major को गुस्सा आ जाता है और वो वहाँ से चली जाती है, लेकिन लैब के लोग उसे पकड़ लेते हैं और उसे मेन ऑफिस में ले आते हैं और वहीं पर लैब का सीईओ भी आ जाता है जिसने ये सब कुछ किया था। और वो लेडी डॉक्टर को इंसिस्ट करता है कि तुम अभी इसे मार दो क्योंकि ये सारी रियलिटी जान चुकी है, लेकिन डॉक्टर ऐसा करना नहीं चाहती थी, बल्कि वो Major को उसकी सारी रियलिटी बता देती है कि वो कौन है, कहाँ से आई है, मीन्स उसका एड्रेस दे देती है ताकि वो वहाँ पर जाकर अपनी फैमिली से मिले।
इसीलिए वो भागने में Major की हेल्प करती है और गुस्से में आकर सीईओ उस लेडी डॉक्टर को मार डालता है और सारा इल्जाम लगा देता है Major पर। फिर वो आर्मी लीडर को कहता है कि Major ने लेडी डॉक्टर को मार दिया है, इसीलिए अब इसको भी मार दिया जाए, जरूरी है ये। Major जो कि उसी एड्रेस पर चली जाती है जहाँ पर उसे एक lady मिलती है और वो दोनों एक दूसरे से काफी अच्छे से बातें करते हैं। फिर वो lady Major को बताती है कि मेरी एक बेटी थी जिसका नाम मोटोको था और वो घर से भाग गई थी। इसके बाद मेरी बेटी को police ने पकड़ लिया और जेल में ही मेरी बेटी ने सुसाइड कर ली। और ये सारी कहानी वो lady Major यानी मोटोको को सुना रही थी। जी हाँ, जो Major थी वही मोटोको थी, वही उस lady की बेटी थी और Major यानी मोटोको को police यानी उस लैब के लोगों ने ही पकड़ा था, जिस पर बाद में इलीगल एक्सपेरिमेंट्स किए गए और उसे इंसान से एक साईफाई रोबोट बना दिया और उसकी मदर को ये बता दिया कि आपकी बेटी ने मोटोको ने सुसाइड कर ली है। ये बात सुनकर मोटोको डिसाइड करती है कि वो भी लैब के लोगों से बदला लेगी, इसीलिए वो वहाँ से चली जाती है और वो आर्मी लीडर से कांटेक्ट करती है कि मैंने लैब की सीईओ को डिस्ट्रॉय करना है, मुझे आपकी हेल्प चाहिए। अब यहाँ पर आर्मी का लीडर जानता था कि लैब का सीईओ ये सारी कन्वर्सेशन सुन रहा है, इसीलिए वो जानबूझकर लैब के सीईओ के खिलाफ कुछ बातें कहते हैं और जब सीईओ ये सुनता है तब वो आर्मी के लीडर को मारने के लिए अपने कुछ लोग भेजता है। लेकिन आर्मी के वो लीडर काफी इंटेलिजेंट थे, काफी स्मार्ट थे, वो उन सारे लोगों का मुकाबला करके उन्हें मार डालते हैं और अब वो खुद जाते हैं सीईओ की लोकेशन पर। Major की भी मेमोरी अब वापस आने लगी थी कि वो कौन है, उसके फ्रेंड्स कौन है, सब कुछ। और जो उसके विजन्स में रूम नजर आता था वो उसके पास जाती है, जहाँ पर उसे पास्ट की सारी बातें याद आने लगती हैं कि जब वो और कूज इंसान थे तब वो दोनों कपल थे, हस्बैंड वाइफ थे वो दोनों, और वो दोनों एंटी रोबोट के मेंबर थे क्योंकि वहाँ पर रोबोट्स की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी, इसीलिए ये लोग उसके खिलाफ लड़ते थे। और एंटी रोबोट के ग्रुप की मीटिंग इसी रूम में होने वाली थी, लेकिन उस लैब के लोगों ने उस रूम को जला दिया और जितने भी लोग वहाँ पर थे लैब के सारे लोग उन सारे लोगों को अपने साथ ले गए ताकि उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट्स किए जाएं, उनको टेस्ट किया जाए। ये सब कुछ उसे याद आ जाता है और तभी वहाँ पर कूज आ जाता है। लैब का जो सीईओ था वो मोटोको और कूज दोनों को ही मारना चाहता था क्योंकि ये दोनों ही उसके लिए खतरा थे। लैब का सीईओ यहाँ पर स्पाइडर टैंक एक्टिवेट कर देता है ताकि वो उन दोनों को मार सके और इस अटैक की वजह से कूज मर जाता है। हालांकि मोटोको उसे काफी बचाने की कोशिश करती है लेकिन नाकाम रहती है और वो स्पाइडर टैंक को भी डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करती है और इसी कोशिश में उसका एक हाथ डिस्ट्रॉय हो जाता है। लेकिन फिर वहाँ पर आर्मी यूनिट के लोग आ जाते हैं और वो स्पाइडर टैंक और बाकी सारी चीजों को डिस्ट्रॉय कर देते हैं और यहाँ पर बेटो Major यानी मोटोको को रेस्क्यू करता है और जो आर्मी लीडर होता है वो लैब के सीईओ की लोकेशन पर पहुंच जाता है और फिर आर्मी लीडर Major के कहने पर लैब की सीईओ को मार डालता है। कुछ दिनों बाद हम देखते हैं कि Major अब रिजनरेट हो गई थी और अपग्रेड भी। फिर Major मोटोको सारी बात अपनी मदर को बता देती है। फिर वो अपनी मदर के साथ हंसी खुशी रहने लगती है। बाद में वो अपनी आर्मी टीम को ज्वाइन कर लेती है ताकि वो रोबोट्स crime को रोक सके। और इसी के साथ ही ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। Thank you for watching.